दोस्तों, कुछ प्रेम कहानियाँ कभी नहीं मरती, वो हमेशा के लिए अमर हो जाती हैं। जैसे हीर रांझा, लैला मजनू, सोनी महिवाल और सिद्धार्थ शहनाज, यानी कि sidnaaz की जोड़ी। ये प्रेम कहानियाँ दोस्तों हमेशा लोगों के दिलों में यादें बनकर समाई रहेंगी। अभी पिछले दिनों शहनाज ने सिद्धार्थ के साथ अपने रिश्तों और सिद्धार्थ के प्रति अपने प्यार पर कई बातें कही। शहनाज के अनुसार सिद्धार्थ दुनिया का सबसे बेहतरीन प्रेमी था। वो मुझे भरपूर प्यार करता था और मेरी बहुत रिस्पेक्ट भी किया करता था। वह मेरा दोस्त, लवर, गार्डियन, वेल विशर, प्रेरक सभी कुछ था। यहाँ तक कि पूरी दुनिया से लड़ाई लड़के उसने मुझे मुंबई में अपने घर में रखा और मुझे बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में काम भी दिलवाया। हमेशा हर सुख दुख में मेरे साथ हमेशा खड़ा दिखाई दिया। अभी पिछले दिनों ही उसने मुझे बहुत बड़ा गिफ्ट दिया था, जिसे मैं सबसे शेयर नहीं कर पाई। वो मुझे हर मौके पर महंगे महंगे गिफ्ट देकर सरप्राइज़ किया करता था। मुझे अलग अलग नामों से पुकारता था। सिड कभी मुझे मोटी, कभी शहनाज और कभी चांदनी कहकर बुलाता था। अब आप सोच रहे होंगे कि चांदनी कहकर क्यों पुकारता था। दरअसल सिद्धार्थ श्रीदेवी जी का बहुत बड़ा फ़ैन था और श्रीदेवी की मूवी चांदनी सिद्धार्थ की फेवरेट मूवी में से एक थी, इसलिए सिड मुझे चांदनी के नाम से पुकारता था। और ये बातें बोलते बोलते दोस्तों अचानक शहनाज भावुक हो गई और रोते रोते बोली कि अब कौन मुझे चांदनी चांदनी कहकर पुकारेगा। फिर अपने आंसू पोंछते हुए बोली, हर रोज सिद्धार्थ को याद करके सो जाती हूँ। ऐसा कोई भी दिन नहीं जाता जब मैं सिड को याद ना करती हूँ। उसके बिना जीवन पहाड़ सा लगता है। सिद्धार्थ के बिना जीवन काटना बड़ा कठिन है। मैं क्या कोई भी इंसान सिद्धार्थ को भूल नहीं पाएगा। सिद्धार्थ जैसा कोई नहीं हो सकता। मुझसे पूछो मैं सिद्धार्थ के बिना कैसे फील करती हूँ। मुझे तो ऐसा लगता है जैसे कोई मेरी दोनों बाजुएं ले गया है और अब मैं कुछ नहीं कर पाऊँगी। सिद्धार्थ बिना सब सूना है। उपरोक्त बातें शहनाज ने दोस्तों एक इंटरव्यू के दौरान एक रिपोर्टर से कही और आपको बता दें उस रिपोर्टर ने ये बातें हमें बताई और आज मैं sidnaaz फैंस से ये बातें शेयर कर रही हूँ।
वेल, दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या शहनाज कभी सिद्धार्थ को भुला पाएंगी? साथ ही ये भी ज़रूर बताइएगा दोस्तों, अगर आज सिद्धार्थ जिंदा होते तो क्या वो शहनाज से शादी कर लेते पब्लिकली? प्लीज़ दोस्तों, जो भी आपको लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ये भी ज़रूर बताएं दोस्तों कि शहनाज और सिद्धार्थ की यानी कि sidnaaz की जोड़ी आप सबको कैसी लगती है, कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें, सना को सपोर्ट ज़रूर करें। तो हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और खुशी के गीत गाते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for supporting us.